हेलो एवरिमान, वेलकम बेक तो मैं यूटीब चैनल व्यूजर चेक्नोलोजीज आज ही क्लास में पढ़ेंगे पांदास का दी प्लॉट फंक्शन डेटा अनलसीज में विजुलाज़ेशन इस वेरी वेरी इंपोर्टन जो चीज़ डेक्ली हमें नजर नहीं आती वो ग्राफ्ट ज़री हम इसली देख सकते हैं विजुलाज़ेशन की बहुत सी लाइब्रेडी हैं जैसे के सीबोन, मैट, प्लॉट, लिब, टैबल्यू, प्लॉट लिव गएरा आल तो अभी तक हमने कोई भी विजुलाज़ेशन की लाइब्रेडी नहीं पड़ी लहाजा हम पंदास के प्लॉट फंक्शन से भी प्लॉट कर लेते हैं मॉक, मॉक.csv की फाइल है इसको हम इंपोर्ट कर लेते हैं और इसको हम प्रिंट कर रहा देते हैं रन करता हूं सेल को में तो यह हमारे पास इसका टेबल प्रिंट हो गया है मॉक.csv की फाइल के तरह देटा था वह यहां पर प्रिंट हो गया है तो अब मैं यहां से स्पेसिफिक डेटा निकालता हूं उसको इसको उपर से ग्राफ्स प्लॉट कर दो किस तरह से हम प्लॉट फंक्शन के से रही है ग्राफ्स प्लॉट कर ज़ुटे हैं तो मैं एक न अगर आपने इंस्टॉल नहीं कियो ही तो इसको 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 इस तो यहां में मैं देख लेता हूं का यहां मारे पास कंट्रिज का काँट देख लेता हूं उसके बाद डाउर्ट वैल्यू काँट गर्वैलिव काँट्स अब इसको में रान कर लेता हूं तो हमारे पास यह country's का count है वो आगए हमारे पास China 47 है, Russia 33 है, France और यह यह यही तक सारे हमारे पास जितने भी its count से, वो सारे आगए तो इसको फंक्शिब को रगाने तरीकार होता है, counts के आगई हमारे पास एक series आगई है उसके बाद मैं यहां पिलको dot, plot का function, plot का function आ गया, plot के बाद plot के function में parameters दे जाते हैं, kind, kind के अंदर आप टाइप होती है, क्या कौन सी type होगी, किस type में यह print होगा, यह मुदिश टाइप से हमारे मुदिश टाइप समुदा के चेक कर लेंगे, सबसे पहले मैंने kind is equal to bar लगाया यह हमारे पास बार की shape में print होगा, मैं इसको run करता हूँ, तो यह हमारे पास graph प्रिंट हो गया, इसमें हमारे पास चाइना आ गया है, सबसे टॉपे था आपने पहले दिखा था, उसके पास रिशिया और N तक UAE, यह हमारे पास बार था, अगर इसको मैं यह हमारे पास vertical ल इस तरह से हम graph को प्रिंट करवा सकते हैं, अगर मैं इसी को चाहता हूँ, इसके साथ मैं ले लेता हूँ, एक और cell लेता हूँ, इसमें मैं count कर लेता हूँ data का, square brackets, gender, gender को count कर लेते हैं, dot value count, इसको मैं cell को run करता हूँ, तो हमारे पास यह genders आगे, यह genders की types हैं, इसमें इस male, female, और यह आगे मुख्लिफ types हैं, यह types आगे, इसको अगर मैं print करवाराना चाहता हूँ, तो मैं लगा हूँगा, dot, cloud, और kind के अगर, kind जिसका parameter इसके अंदर मैं देता हूँ, pie, pie के साथ मैं print करवारता हूँ, तो देखते ही किस तरह से मारे पास print होगा, तो यह मैं cell को run क करता हूँ, तो हमारे पास यह कुछ इस शीय में print हो गया है, हमारे पास male 50% है, उसके पास female 85% है, और बाकी 15% है, वो बाकी के count हैं, इसी तरह से मैं इसके ओपर bar plot लगा सकता था, bar plot लगाता हूँ इसके ओपर, इसको अगर मैं इसको अगर मैं horizontally देखना चाहता हूँ, इसक पर graph plot हो गया है, series के ओपर, इसी तरह से अगर मैं हमारे पास ही पहले था country's account, इसके ओपर अगर मैं pie का print कर रहता हूँ, तो मैं account के आगे pie देता हूँ, तो यह हमारे पास circle shape में graph print होगा, इसको मैं print कर रहता हूँ, यह हमारे पास इस तरह से Russia, China, France, USA, Germany, Qatar, Oman, UAE वगरा के जो series C उसकी percentage है वो graph के तरही प्रिंट हो गई है, तो इस तरह से हम mat plot के function के तरही हम graph को मुख्लिफ graph को print कर वा सकते हैं और visualize कर सकते हैं, आज दी class के लिए तरह ही मिलते है next class में